अगर मैं कहूं कि आप बिना बोले बोल सकते हैं और बिना पढ़े पढ़ सकते हैं तो शायद आप इस बात को सुनकर चौंक जाएंगे, लेकिन यह सही है। मैं आपको आज computer के कैसे फीचर के बारे में बताने वाला हूं जिससे बिल्कुल आप ऐसा ही कर पाएंगे जैसा अभी मैं कर रहा हूं।
तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको लिखना तो बहुत अच्छा आता है, लेकिन जब बात आती है यूट्यूब पे वीडियोस बनाने की या अपने लेसन्स को रिकॉर्ड करने की, तो वो बोल अच्छा नहीं पाते हैं और वो चाहते हैं कि भाई एक ऐसा सिस्टम मिल जाए जिससे हम अपनी आवाज़ को रिकॉर्ड कर पाएँ। दूसरे वो लोग हैं जो बहुत सारा लंबा कोई आर्टिकल होता है उसको पढ़ने में इंटरेस्टेड नहीं होते हैं, उसको सुनने में इंटरेस्टेड होते हैं, और वो भी अपनी मातृभाषा में, चाहे वो Hindi हो, चाहे Gujrati हो, चाहे कोई भी और भाषा हो। सो ये video उन सभी लोगों के लिए है जो ऐसा करना चाहते हैं। और साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये आप कितने सरल तरीके से बिना एक रुपया खर्च किए कर सकते हैं, क्योंकि ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं जो इन कामों के लिए बहुत सारे पैसे मांगते हैं। लेकिन इस video में मैं आपको बिल्कुल free का एक तरीका बताने वाला हूँ जिससे ये सारे काम आप कर पाएंगे। नमस्कार, मैं Abhimanyu Bhardwaj आपका स्वागत करता हूं my big guide smart class में। इस चैनल पर हमेशा मैं आपके लिए ऐसे ही टेक्निकल टिप्स एंड ट्रिक्स और प्रॉब्लम के सॉल्यूशंस लेकर आता रहता हूं। तो अगर आप नए हैं इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को ज़रूर दबाइए, क्योंकि वहीं से आपको लेटेस्ट video के नोटिफिकेशंस मिलने वाले हैं। और अगर हमारे पुराने यूजफुल वीडियोज़ नहीं देखे हैं तो इस video के नीचे डिस्क्रिप्शन में सारे वीडियोज़ के लिंक दिए गए हैं, Word, Excel, PowerPoint, Tally, Photoshop, Corel Draw और computer के ढेर सारे टिप्स एंड ट्रिक्स। बहुत सारा ज्ञान है, जल्दी से बटोर लीजिए। सो, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मेरे पास एक आर्टिकल है जिसमें मैंने Hindi और इंग्लिश भाषाओं के शब्दों का प्रयोग किया है और इस आर्टिकल को मैंने लिखा है अपने ब्लॉग my big guide के लिए, जहाँ पे मैं हमेशा ऐसे आर्टिकल्स लेकर आता रहता हूँ। अब अगर ये जो चीज़ मैंने लिखी है इसको मुझे रिकॉर्ड करना है voice के रूप में और मुझे बोलना नहीं आता है, मतलब मेरे को लगता है कि मैं जो बोलता हूँ उसमें इतना अच्छा फ्लो नहीं आता है, लोगों के काम का नहीं रहेगा, computer सॉफ्टवेयर से मैं इसको पढ़ना चाहता हूँ, सो मुझे इसके लिए क्या करना पड़ेगा? तो देखो, बहुत free का और बहुत आसान एक सॉफ्टवेयर के बारे में आपको बताऊंगा। इस आर्टिकल को पूरा हम कॉपी कर लेते हैं, यहाँ से लेके हम इसको पूरा नीचे तक कॉपी कर लेंगे एंड इसके बाद हम यहाँ पे सर्च करेंगे वन नोट को। अब अगर वन नोट आपके computer में नहीं है तो ये माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट पे बिल्कुल free ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा आपको। सो आप यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे जाके भी वन नोट को free ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको टाइप करना है वन नोट, तो यहाँ पे ये बिल्कुल free में आपको मिल जाएगा, इसके लिए आपको कोई भी पैसा नहीं देना है। तो इसको मैं यहाँ से क्लोज़ कर देता हूँ, अगर नहीं है तो डाउनलोड कर लीजिए। अब सिंपल वो जो आर्टिकल आपने लिया है उसको यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है। तो ये आर्टिकल मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया वन नोट के अंदर एंड इसके बाद जाना है आपको व्यू वाले टैब पे, इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा immersive reader का, इस पे आपको क्लिक करना है। अब देखो ये कितना यूज़फुल हो सकता है, कितना आपके लिए अच्छा हो सकता है वो मैं बताऊंगा। देखो इस तरह का एक व्यू आपके सामने आ जाएगा। मैं इसको फुल स्क्रीन कर देता हूँ। सो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिखाई देंगे। पहली चीज़ तो यहाँ पे आपको पूरा आर्टिकल कुछ इस तरह से दिखाई देने लग जाएगा। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा टेक्स्ट परफॉर्मेंस का। तो यहाँ से आप टेक्स्ट का साइज़ छोटा बड़ा कर सकते हो, जैसे भी आप करना चाहो। यहाँ से नीचे आपको थीम्स मिल जाएंगी। पहली थीम वाइट है और दूसरी ब्लैक है। जैसे आप थीम को convert करना चाहो वैसे आप कर सकते हो। एंड इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा ग्रामर ऑप्शन का। अब अगर ये आर्टिकल इंग्लिश में होता तो यहाँ पे ग्रामेटिकल सारे जो ऑप्शन है वो आपको दिखाई देते, इंग्लिश में नहीं है इसलिए आपको ये यहाँ दिखाई नहीं देंगे। इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको रीडिंग परफॉर्मेंस का। यहाँ पे क्या है ना, लाइन फोकस वगैरह, मैं थोड़ा सा इसको वाइट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे क्या है ना, ये कुछ फोकस पॉइंट दिए गए हैं। तो यहाँ पे आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके लाइन पे, उसके बाद आपके पैराग्राफ पे और उसके बाद सारे आपके डॉक्यूमेंट्स पे फोकस होना शुरू हो जाएगा। इसको भी हम यहाँ से हटा देते हैं। इसके बाद में अगर इस आर्टिकल को Hindi आर्टिकल है तो आप Gujrati में, Marathi में, कई सारी भाषाओं में भी उसको ट्रांसलेट कर सकते हो और साथ के साथ इसको सुन सकते हो। नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे एक प्ले का ऑप्शन मिलेगा और एक voice सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा। इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे दो तरह की voice आपको मिलेंगी, एक फीमेल voice और एक male voice. So female voice पे पहले हम क्लिक करेंगे, ऊपर आपको स्पीड दिख जाएगी। अभी जो एक आपको यहाँ पे दिख रहा है ये नॉर्मल स्पीड है, आप इसको कम और ज़्यादा भी कर सकते हो। अब चलो बिना देर किए इसको प्ले करके देखते हैं।
क्या आप जानते हैं वन टाइम पासवर्ड या ओटीपी क्या होता है और अक्सर ऐसा क्यों कहा जाता है कि आप कभी ओटीपी किसी के साथ शेयर न करें, वो हम आज इस पोस्ट में जानेंगे। आज के समय में सभी बिजनेस ऑनलाइन होते जा रहे हैं।
तो आपने सुना कि अभी ये जो voice थी ये कंप्यूटराइज्ड voice थी और जैसे एक व्यक्ति बात करता है, जैसे कोई लाइव पर्सन बात करता है, बिल्कुल उसी तरह की ये आवाज़ आपको सुनाई दे रही थी। अगर आपको यही साउंड मेल voice में चाहिए तो आप यहाँ पे बस क्लिक करिए और इसको प्ले कर दीजिए।
इसलिए आप भी अपने सभी काम घर बैठकर ही करना चाहते हैं, जैसे बिजली का बिल जमा करना, मोबाइल रिचार्ज करना, बैंकिंग के सारे काम इत्यादि। ऐसे में।
तो इस तरह से आप यहाँ पे किसी भी आर्टिकल को सुन सकते हैं। अब जैसे कि मैंने video में बताया था कि आर्टिकल को सुनना एक अलग चीज़ है, लेकिन इसको रिकॉर्ड करना भी बहुत ज़रूरी है। तो अभी जो कुछ भी आपने लिखा है उसको computer में एज अ mp3 अगर आप रिकॉर्ड करना चाह रहे हो तो वो आप कैसे करोगे। सो इसका बड़ा सिंपल, आपको बहुत सिंपल तरीका मैं बताने वाला हूँ। mp3 में ये डेटा या voice recording इसकी आपको कैसे करनी है, ताकि आप अपने किसी video में अगर आप इसको लगाना चाहो या इसकी voice रिकॉर्ड करके कोई मैसेज आपको अगर किसी को देना है तो आप कैसे करोगे। सो सिंपल सी आपको दो सेटिंग करनी है। पहली सेटिंग तो आपको साउंड के साथ में करनी है। सो यहाँ पे आपको करना क्या है कि आपको ये जो आपके स्पीकर का आइकन है उस पर राइट क्लिक करना है और यहाँ से ओपन साउंड सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ऐसा करने से आपके जो साउंड सेटिंग्स हैं वो ओपन हो जाएंगी। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा इनपुट का। इनपुट के ऑप्शन में आपको आपका माइक्रोफोन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको स्टीरियो मिक्स को सेलेक्ट कर लेना है।
अगर ये स्टीरियो मिक्स आपको नहीं दिखाई देता है तो यहाँ पे मैनेज साउंड डिवाइसेस पे चले जाइए। यहाँ पे नीचे आपको स्टीरियो मिक्स दिख जाएगा और अगर ये स्टीरियो मिक्स डिसेबल्ड है तो आप इसको यहाँ से एनेबल कर लीजिए। सो ये सेटिंग आपको एक छोटी सी करनी है, यानी क्या करना है, यहाँ पे इनपुट में आपको स्टीरियो मिक्स को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इसको मिनिमाइज कर देना है और यहाँ से ओपन कर लेना है आपको voice recorder को। तो मैं voice recording को यहाँ से ऑन कर लेता हूँ। अब यहाँ से voice recording को ऑन करिए और यहाँ से इसको प्ले करिए।
रखें, इसी सर्विस को अच्छी तरह से निभाने के लिए ओटीपी एसएमएस की शुरुआत की गई थी। आज आप जब भी मोबाइल फ़ोन या computer पर ऑनलाइन पेमेंट का इस्तेमाल करते हैं या फिर आप।
आप चाहें तो फीमेल voice में भी रिकॉर्ड कर सकते हैं।
किसी सोशल मीडिया जैसे फेसबुक, व्हाट्सएप इत्यादि पर लॉगिन करते हैं तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर वेरिफिकेशन के लिए कोड भेजा जाता है। इसी कोड को ओटीपी।
तो अब जैसे ही आप recording को स्टॉप करेंगे तो आपके द्वारा की गई जो सारी रिकॉर्डिंग्स हैं वो आपको यहाँ पे दिख जाएंगी। अब ये computer में भी सेव होती हैं, साथ के साथ में आप इस पर सिर्फ राइट क्लिक करिए और ओपन फाइल लोकेशन पे जाके वो जो recording है आप उनको देख सकते हैं। देखिए अभी तक हमने यहाँ पे जो recording की है वो पांच recording हमने की हैं। अब इन recording को आप कहीं भी, जहाँ भी चाहें, जैसे भी चाहें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये तो हो गया वो आर्टिकल जो आपने टाइप किया है और आप इसे पढ़ना चाह रहे हो, आप इसकी recording करना चाह रहे हो। अब वो आर्टिकल उनका क्या जो इंटरनेट पे दिए गए हैं, इंटरनेट वाले आर्टिकल्स को भी तो आपको पढ़ना है या सुनना है, तो आप कैसे सुनोगे उनको बिना पढ़े। सो यहाँ पे आपको ओपन करना है एज ब्राउज़र। ये जो माइक्रोसॉफ्ट का एज ब्राउज़र है, मैं इसकी इस फीचर की बहुत तारीफ़ करना चाहूँगा क्योंकि मैंने गूगल भी देखा है और गूगल के अंदर भी गूगल ट्रांसलेट में हम लिखे हुए शब्दों को बुलवा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इसका जो प्रोनाउंसिएशन है वो गूगल से बहुत कहीं ज़्यादा बेटर है। जैसे माइक्रोसॉफ्ट का जो एलेक्सा है वो बहुत बेहतरीन उसका voice है, इसी तरह से एज ब्राउज़र में भी ये फीचर दिया गया है। सो इसको एक्टिवेट करने के लिए आपको क्या करना है, अगर इस आर्टिकल को आपको पढ़ना है तो कंट्रोल और शिफ्ट के साथ में you press करना है। जैसे कंट्रोल शिफ्ट और यू को आप प्रेस करेंगे तो ऊपर आपको रीड अलोन का एक ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पे आपको voice ऑप्शन भी दिखाई दे जाएगा। इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे छोटा सा एक आपको बॉक्स दिखाई देगा जिसमें नीचे आपको मिल जाएगा एक मेन्यू और इस मेन्यू में Hindi के अलावा और भी बहुत सारी भाषाओं का ऑप्शन दिया गया है। तो यहाँ पे Hindi मेल voice के लिए मधुर और Hindi फीमेल voice के लिए स्वरा का ऑप्शन दिया गया है। अब मान लीजिए आपको फीमेल voice में ये आर्टिकल पढ़ना है तो इस पर क्लिक करिए इस तरह से और उसके बाद बस यहाँ से इसको प्ले कर दीजिए।
क्या आप जानते हैं वन टाइम पासवर्ड या ओटीपी क्या होता है और अक्सर ऐसा क्यों कहा जाता है कि आप कभी ओटीपी किसी के साथ शेयर न करें, वो हम आज इस पोस्ट में जानेंगे। आज के समय में सभी बिजनेस ऑनलाइन होते जा रहे हैं, इसलिए आप।
तो देखा आपने, इंटरनेट के भी किसी आर्टिकल को आप बड़े आसानी के साथ पढ़ सकते हैं। बस आपको यूज़ करना है यहाँ पे एज ब्राउज़र जो माइक्रोसॉफ्ट ने डिज़ाइन किया है। सो आशा करता हूँ ये video आपके लिए बहुत यूज़फुल रहा होगा और अगर आप ऐसे ही और बहुत सारे वीडियोस चाहते हैं तो नीचे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि ऐसे ही video लाते रहिए सर, हमें बहुत अच्छे लग रहे हैं, क्योंकि इससे मेरा भी हौसला बढ़ता है वीडियोस बनाने का। सो मैं मिलता हूँ आपसे अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।